हेलो फ्रेंड्स, मैं सुष्मिता आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे YouTube channel Target for IQ में। आप हमारी वीडियोस की पीडीएफ फाइल के लिए हमारा Telegram group Target for IQ join कर सकते हैं। दोस्तों, आज से हम नई सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि कवर करेगी जीएस पोर्शन। जीएस पोर्शन काफ़ी ज़्यादा एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए इस पोर्शन में हम पढ़ेंगे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, एक एक करके हम धीरे-धीरे सारे टॉपिक्स कवर करेंगे। आज के इस टॉपिक में हम Modern history पढ़ने जा रहे हैं और आज का हमारा पहला टॉपिक है द रिवोल्ट ऑफ 1857, जिसे कि फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी कहते हैं। रिवोल्ट ऑफ 1857 को कई सारे सब टॉपिक्स में डिवाइड किया गया है, जैसे कि इसकी बिगनिंग कैसे हुई, इसके कॉजेस क्या-क्या थे और, और भी बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि ये फेल क्यों हुआ, उसके कॉजेस क्या थे। तो इस वीडियो में हम बेसिकली कवर करेंगे कि बिगनिंग कैसे हुई, इसके कॉजेस क्या थे और कई सारे हिस्टोरियंस ने रिवोल्ट ऑफ 1857 को अपने पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्क्राइब किया है। तो हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इंडियन और ब्रिटिश हिस्टोरियंस के क्या-क्या पॉइंट ऑफ व्यू थे रिवोल्ट ऑफ 1857 को लेकर के। तो आज का ये लेसन शुरू करते हैं। उससे पहले हम ये जान लेते हैं कि ब्रिटिश इंडिया में कैसे और कब आए। तो 1600 में ब्रिटिश की जो क्वीन थी, ब्रिटेन की जो क्वीन थी, क्वीन एलिजाबेथ वन, उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को एक रॉयल चार्टर प्रोवाइड किया जिसके तहत वो ट्रेड कर सकते थे किसी भी ईस्टर्न कंट्री में और उनकी उस कंट्री में मोनोपोली रहती थी जब तक उनके पास वो रॉयल चार्टर रहता था। 1757 से, उससे पहले ब्रिटिशर्स बेसिकली ट्रेड करने आए थे इंडिया में और 1757 अगर आपको याद होगा तो इस ईयर में हुई थी battle of Plassey. Battle of Plassey के बाद ही पॉलिटिकल कंट्रोल जो है ब्रिटिशर्स ने वो इंडिया के ऊपर जमाना शुरू किया था। उसके बाद 1764 में हुई बैटल ऑफ बक्सर और धीरे-धीरे करके कॉन्जिक्यूटिव बैटल्स में इंडिया को एनेक्स करने का काम धीरे-धीरे करके एक्सपैंड होता गया और फाइनली जब एंग्लो सिख वॉर हुई उसके बाद पूरा का पूरा इंडिया ब्रिटिश के कब्जे में आ चुका था। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं रिवोल्ट ऑफ 1857 की शुरुआत। तो ये रिवोल्ट जो है वो मेरठ से शुरू हुआ ऑन टेंथ मई 1857। हर रिवोल्ट के पीछे, मतलब हर किसी क्रांति के पीछे बहुत सारे रीजंस होते हैं। तो जब 1757 में ब्रिटिशर्स ने इंडिया को पॉलिटिकली एनेक्स करना शुरू किया था, तभी उन्होंने अपनी पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव जो पॉलिसीज़ थी वो इंडियंस पे थोपना शुरू किया था। कुछ उसके बाद उन्होंने रिलीजियस चेंजेस भी किए और इसी की वजह से हर एक क्लास जैसे कि आर्टिजन्स पीजेंट्स से लेकर के लैंडलॉर्ड्स तक ब्रिटिशर्स से बहुत ज़्यादा तंग आ गए थे और उसी के बाद हमें ये 1857 का रिवोल्ट देखने को मिला। इससे पहले भी छोटी छोटी अपराइजिंग्स होती रहती थी, जैसे कि ट्राइबल अपराइजिंग्स हो गई या फिर पीजेंट्स अपराइजिंग हो गई तो बहुत सारी छोटी छोटी अपराइजिंग्स हम देश के कई अन्य अन्य हिस्सों में देखने को मिलती थी। बट जो मेजर रिवोल्ट हुआ है ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट और पहला जहाँ पे कई सारे समूह या फिर आप कह सकते हो कि कई सारे वर्किंग क्लास के लोग इंक्लूडिंग पीजेंट्स सब मिल करके एकजुट होकर के ऐसा रिवोल्ट किया है, वो है रिवोल्ट ऑफ़ 1857 बट इसमें भी कुछ कमियाँ रह गई जिसकी वजह से ये ब्रिटिश को भगा नहीं पाए इंडिया से तो वो कमियाँ भी हम आगे आने वाले लेसन्स में पढ़ेंगे। सबसे पहले बिगनिंग देख लेते हैं। इस रिवोल्ट की बिगनिंग हुई थी टेंथ मई 1857 को। उससे पहले भी एक इंसिडेंट हुआ था। इस मेरठ इंसिडेंट से पहले भी एक इंसिडेंट हुआ था, वो हुआ था बहरामपुर में। तो नाइनटीन्थ नेटिव इन्फेंट्री जो है बहरामपुर की, उसने जो न्यूली इंट्रोड्यूस्ड एनफील्ड राइफल है, उसको यूज़ करने से इनकार कर दिया था। तो ऐसा क्यों किया था, ये हम आने वाले इमीडिएट कॉज में देखेंगे। उसके बाद थर्टी फोर्थ नेटिव इन्फेंट्री का एक सोल्जर जिसका कि नाम था मंगल पांडे, उसने अपने ऑफिसर पर फायरिंग की और उसको फिर एग्जीक्यूट कर दिया गया। उसके बाद ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को 90 मेन मतलब 90 लोग थर्ड नेटिव कैवलरी के, उन्होंने आ, ये ग्रीस्ड कार्ट्रिज यूज़ करने से मना कर दिया और नाइन्थ मई को इसमें से 85 मेंस को ब्रिटिशर्स ने डिसमिस कर दिया और उन्हें 10 साल की सज़ा दे दी। उसके बाद ये जो सोल्जर्स थे मेरठ में, उनका गुस्सा फूटा और उन्होंने अपने सारे जो साथी सोल्जर्स थे उनको उन जेल से निकाला और उन ऑफिसर्स को मार दिया जिस, जिन्होंने उनको जेल में डाला था या फिर मेरठ में जितने भी जो ऑफिसर्स, ब्रिटिश ऑफिसर्स थे उनको मार दिया और वो दिल्ली की तरफ़ चले गए। तो बेसिकली रिवोल्ट की जो बिगनिंग थी वो यहाँ से हुई। उसके बाद दिल्ली जाकर के उन्होंने बहादुर शाह टू को अपना एम्परर मा, मान लिया। ओके उसके बाद हम देख लेते हैं कि इस रिवोल्ट का इतने बड़े रिवोल्ट का कॉज क्या था। तो इसके बहुत सारे कॉजेस थे जैसे कि political cause socio religious cause economic causes military causes और इमीडिएट कॉजेस तो पॉलिटिकल कॉजेज में बेसिकली हम राजनीतिक कारण पढ़ेंगे कि क्या क्या पॉलिसीज़ पॉलिटिकल पॉलिसीज़ में चेंज किया था ब्रिटिशर्स ने। कौन कौन सी पॉलिसीज़ से ब्रिटिशर्स इंडिया को एनेक्स करना चाहते थे, जो कि बहुत सारे रूलर्स को पसंद नहीं आ रही थी तो ये सारी पॉलिसीज़ के बारे में हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले पॉलिटिकल कॉजेज पढ़ते हैं हम। ब्रिटिश एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी सबसे पहला कारण ये है, वो ब्रिटिश की एक खासियत थी कि वो क्या करते थे, पहले वॉर करते थे, फिर अचानक से ब्रेक ले लेते थे और एक संधि साइन करते थे और उसके बाद वो दोबारा उस रूलर पे अटैक कर देते थे और वो रूलर तैयार नहीं होता था और वो रूलर हार जाता था और उसे अपनी पूरी प्रॉपर्टी जो है वो ब्रिटिशर्स को देनी पड़ती थी। ओके तो ऐसे ही ये वॉर्स करने लगे, जैसे कि 1757 में बैटल ऑफ़ प्लासी किया 1764 में बैटल ऑफ़ बक्सर किया उसके बाद आप देखेंगे कि एंग्लो मराठा वॉर हुई, फिर एंग्लो मैसूर वॉर हुई, उसके बाद एंग्लो सिख वॉर हुई तो ऐसे ही करके ये धीरे धीरे छोटे छोटे राज्यों छोटे छोटे नहीं कहेंगे बड़े बड़े प्रोविंसेस को, जैसे मैसूर एक बहुत बड़ा प्रोविंस था, मराठा किंगडम एक बहुत बड़ा प्रोविंस था तो ऐसे ही ऐसे धीरे धीरे पूरी इंडिया पे कब्जा जमाना इन्होंने शुरू कर दिया। उसके बाद इनकी दूसरी पॉलिसी थी डॉक्ट्रिन ऑफ़ लैप्स। ये पॉलिसी किसकी थी? लॉर्ड डलहाउजी की। तो इनका नाम याद रखिएगा आप, पूछा जाता है एग्ज़ाम में। Doctrine of lapse by Dalhousie. इस पॉलिसी में वो क्या करते थे? ब्रिटिशर्स ने ऐसा डिक्लेयर कर दिया था कि अगर कोई रूलर है और उसकी संतान नहीं पैदा हुई है तो उसका जो राजपाट है वो ब्रिटिशर्स के पास चला जाएगा अगर उस रूलर की डेथ हो जाती है। तो इस तरह से उन्होंने कई सारे राज्यों पर कब्जा किया था, जैसे कि सतारा, संबलपुर, उदयपुर, नागपुर और झांसी। झांसी का एग्ज़ाम्पल आप सभी जानते होंगे कि रानी लक्ष्मीबाई के हस्बैंड की जब डेथ हो गई थी तो उन्होंने उससे पहले ही उन्होंने एक बच्चे को अडॉप्ट किया था और ब्रिटिशर्स ने ये बोल दिया था कि ये बच्चा इस गद्दी पर, झांसी की गद्दी पर नहीं बैठ सकता और इसीलिए रानी लक्ष्मीबाई ने उनके खिलाफ, ब्रिटिशर्स के खिलाफ रिवोल्ट किया था। उसके बाद हम पढ़ेंगे सब्सिडरी अलायंस बाय वेलेस्ली। तो ये नाम भी आपको याद रखना है, वेलेस्ली। सब्सिडरी अलायंस किसने इंट्रोड्यूस की थी? वेलेस्ली ने। इसके तहत उस वेलेस्ली ने कब्जा किया था हैदराबाद पे, मैसूर पे और मराठा पे। सब्सिडरी अलायंस होता क्या है? ये वहाँ के रूल, लोकल रूलर्स से एक ट्रीटी करते थे कि हम अपनी आर्मी आपके किंगडम में रखेंगे ताकि आपके जो भी दुश्मन हैं आसपास के वो आप पे कब्जा ना कर सकें और इन रिटर्न आप हम, हमारी आर्मी को जो भी फाइनेंशियल सपोर्ट या फिर जैसा भी सपोर्ट होगा वो आप देंगे। तो इन राजाओं को पता नहीं चलता था बट धीरे धीरे वो अपनी सारी ऑटोनॉमस पावर जो है वो ब्रिटिशर्स को पास ऑन करते रहते थे। जैसे कि अगर आपकी आर्मी ही आपके कंट्रोल में नहीं है तो आप किसी भी किंगडम को कैसे गवर्न कर पाओगे? तो बेसिकली सब्सिडरी अलायंस में ये करते थे ब्रिटिशर्स की आर्मी वहाँ पर रख करके उस पूरे राज पर कब्जा कर लेते थे। फिर उसके बाद 1856 में एनेक्सेशन ऑफ़ अवध हुआ। तो जब एनेक्सेशन ऑफ़ अवध किया ब्रिटिशर्स ने तो बहुत सारे ऐसे सोल्जर्स थे जो कि अवध से बिलोंग करते थे। तो उन्हें लगा कि हम इनकी आर्मी में रह करके इनके लिए काम कर रहे हैं और इन्होंने हमारी ही मातृभूमि या हमारी ही जन्मभूमि पर कब्जा कर लिया। तो ये भी एक पॉलिटिकल कॉज था। Okay disrespect shown to shown to Bahadur Shah Zafar, Bahadur Shah two भी जिन्हें कहते हैं। तो बहादुर शाह टू को जब सोल्जर्स ने अपना रूलर इसीलिए बनाया था क्योंकि इनकी बहुत डिसरिस्पेक्ट की थी ब्रिटिशर्स ने और ब्रिटिशर्स ने ये तक कर दिया था कि जितने भी आने वाले मुगल रूलर्स हैं वो रेड फोर्ट को यूज़ नहीं कर पाएँगे और अपने जितने भी टाइटल्स लगाते हैं वो उन सबको डिसओन कर देंगे। मतलब कोई टाइटल नहीं लगाएगा और रेड फोर्ट या फिर जितनी भी उनकी बनाई हुई बिल्डिंग्स थी या फिर वो लोग जहाँ जिस राजमहल में रहते थे वो आप यूज़ नहीं कर सकते। तो ऐसी पॉलिसीज़ भी ब्रिटिशर्स लेके आए थे। Treatment given to Nana Sahib. तो बाजीराव टू जो कि पेशवा थे मराठा किंगडम के, उनके एक अडॉप्टेड सन थे नाना साहेब। तो नाना साहेब को वहाँ का जो भी राजपाट था वो सब सौंपना चाहिए था। बट ब्रिटिशर्स ने उनके साथ बहुत ही बदतमीजी की थी और उनको कुछ भी नहीं दिया था और राज्य से निकाल दिया था। तो ये सारी चीज़ें भी एक कॉज बनी पॉलिटिकल ओके नेक्स्ट आते हैं हम सोशियो रिलीजियस कॉजेस पे। तो सोशियो रिलीजियस कॉजेस में सबसे पहला कॉज है अबॉलिशन ऑफ़ सती सिस्टम अब आते हैं हम सोशियो रिलीजियस कॉजेस पे। सोशियो रिलीजियस कॉजेस मतलब जो भी सोसाइटी और रिलीजन के साथ जो छेड़छानी छेड़खान की थी ब्रिटिशर्स ने, उसकी वजह से भी बहुत सारा आउटरेज इन लोगों को झेलना पड़ा था। तो सबसे पहले 1829 में सती सिस्टम को अबॉलिश कर दिया गया था। सती सिस्टम क्या होता है? सती सिस्टम वो होता है जब एक पति की डेथ हो जाती है तो पत्नी को भी उसी अग्नि में कूद करके अपनी जान देनी होती थी। तो ये होता था सती सिस्टम। हालाँकि इसको अबॉलिश करके ब्रिटिशर्स ने एक अच्छा काम किया था, बट कुछ ऑर्थोडॉक्स हिंदूज को ऐसा लग रहा था कि ये हमारे रिलीजियस बिलीफ में इंटरफेयर कर रहे हैं। तो इसलिए इससे भी एक आउटरीच हिंदू कम्युनिटी में पैदा हुआ। तो इसका अबॉलिशन किसने किया था ये आपको याद रखना है, विलियम बेंटिक का नाम।
और इस, इसमें हेल्प की थी राजा राम मोहन रॉय ने, जो कि एक रिफॉर्मर थे। ओके, ये जितनी भी कुरीतियाँ थी हिंदू सिस्टम में या फिर उस समय के समाज में, उनको ठीक करते थे राजा राम मोहन रॉय। तो इनकी इनकी लिए ये सिस्टम हटाना बहुत ज़रूरी था और विलियम बेंटिंक ने एक सही काम किया था इस सिस्टम को हटा करके। ओके, उसके बाद विडो रीमैरिज एक्ट 1856 में तो जब कोई पत्नी जब कोई लड़की विधवा हो जाती थी तो उसको सारी सोशल गैदरिंग से बॉयकॉट कर दिया जाता था, उसको घर की चार दीवारी में रखा जाता था। तो ये बहुत ही ज़्यादा मौत से भी बदतर चीज़ होती थी। तो इसलिए उनकी दोबारा शादी करने के लिए भी एक एक्ट निकाला गया 1856 में। उसके बाद policy of racial discrimination. Britishers अपने आप को बहुत ऊँचा समझते थे, वो सोचते थे कि, वो ऐसा बोलते थे कि तुम सारे इंडियंस केवल हमारी सेवा करने के लिए बने हो, तो वाइट और ब्लैक का बहुत ज़्यादा वो डिस्क्रिमिनेशन करते थे। तो ये पॉलिसी भी ना ही सोल्जर्स को और ना ही कॉमन पीपल को पसंद आती थी। उसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन में करप्शन बहुत था। जो भी पुलिस ऑफिसर्स थे या फिर जो भी लॉ ऑफिसर्स थे या फिर कोर्ट में जो भी लोग बैठते थे, वो सब लोग बहुत करप्ट थे। तो इसकी वजह से जो आम जनता थी वो बहुत ज़्यादा परेशान होती थी। और ऐसा भी कहा जाता है जो इंडियंस में अभी भी करप्शन की आदत है वो ब्रिटिशर्स की ही लेगेसी है, ऐसा कहा जाता है। उसके बाद conversion into Christianity, Christian machinery sorry missionaries आ गई थी और वो सबको, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, उन सबको क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करना चाहते थे। उसके बाद रिलीजियस प्लेसेस जैसे कि मंदिर, मस्जिद, सब पे टैक्सेस लगाने लगे थे ब्रिटिशर्स। तो इन सारी वजहों से जो हिंदू और मुस्लिम कम्युनिटी थी बहुत ज़्यादा उनमें आक्रोश पैदा होने लगा। उसके बाद आते हैं हम, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एक्ट था रिलीजियस डिसेबिलिटी एक्ट 1856। इसमें ऐसा था कि बेसिकली क्रिश्चियनिटी प्रमोट करने के लिए ये एक्ट निकाला गया था। इसमें ऐसा था कि अगर कोई फादर है और उसकी डेथ हो जाती है और वो एक हिंदू है और उसका बेटा क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हो जाता है तो उसको उसकी सारी जो प्रॉपर्टी है वो मिलेगी, और अगर वो क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट नहीं होता है तो उसको अपने पापा की, अपने फादर की प्रॉपर्टी नहीं इनहेरिट कर पाएगा वो। तो ये सारे एक्ट्स इसीलिए निकाले जाते थे ताकि कन्वर्जन्स को और बढ़ाया जा सके। तो इसकी वजह से जो आम लोग थे वो बहुत ज़्यादा क्रोधित हो रहे थे। उसके बाद आते हैं हम इकोनॉमिक कॉजेज में। बहुत ही ऑब्वियस इकोनॉमिक कॉजेज हैं। टैक्सेस बहुत ज़्यादा हेवी कर दिए गए थे और जो भी क्राफ्टमैन या आर्टिजन्स हैं, जब जो रॉयल प्रिंसेस थे लोकल प्रिंसेस थे बहुत सारे जगह के इंडिया में, जब उनका राजपाट एकदम से छीन लिया गया था या फिर जब उनके एरिया में आर्मी खड़ी कर दी गई थी और उनसे पूरा कंट्रोल ले लिया गया था, तब वो उनके पास इतना पैसा नहीं था कि वो आर्टिजन्स और क्राफ्टमैन्स को अपने दरबार में अफोर्ड कर सके। तो इसकी वजह से आर्टिजन्स और क्राफ्टमैन भी अपनी जॉब जो है वो खोते जा रहे थे। उसके बाद कॉटेज इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था और कॉटेज इंडस्ट्री बेसिकली जो कॉटन था वो इंडिया में प्रोड्यूस होता था और उसको एक्सपोर्ट कर दिया जाता था ब्रिटेन। और वहाँ पे जो इंडस्ट्रीज़ लगी हुई थी, क्योंकि ब्रिटेन में इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हो गया था और वहाँ पे जो इंडस्ट्रीज़ लगी हुई थी उनसे अच्छे अच्छे गुड्स जो हैं वो मैन्युफैक्चर होकर के इंडिया में डंप किए जाते थे। और यहाँ पे कॉटेज इंडस्ट्रीज़ भी ठप कर दी गई थी और कोई नई इंडस्ट्री भी नहीं लगाई गई थी। इसलिए यहाँ पे जो कॉटेज इंडस्ट्री में काम करने वाले लोग थे, उनको बहुत ही ज़्यादा नुकसान हुआ था। नई इंडस्ट्री कोई नहीं लगाई जा रही थी इंडिया में और ट्रेडिशनल लैंड एरिस्टोक्रेसी जो कि ज़मींदार जिसको एंजॉय करते थे, उसका भी धीरे धीरे डिक्लाइन हो रहा था। अवध में 21,000 तालुकदार्स के जो ज़मीन थी वो कॉन्फिस्टिकेट मतलब कब्जा ली गई थी ब्रिटिशर्स द्वारा। इसलिए अवध में रिजेंटमेंट जो था ब्रिटिश के अगेंस्ट वो बहुत ज़्यादा था और बहुत सारी क्लासेस में था। जैसे कि जो सोल्जर्स थे वो भी पीजेंट्स के ही बच्चे थे या फिर वो एक कह सकते हो कि पीजेंट्स इन यूनिफॉर्म थे, ठीक है। तो उनको जब पता चलता था कि हमारे घर में हमारे भाई लोगों के साथ क्या हो रहा है, उनकी ज़मीन हड़प ली जा रही है या फिर उनको कोई काम नहीं दिया जा रहा है या फिर उनसे केवल कैश क्रॉप उगाई जाती थी, तो उनको बहुत बुरा लगता था। और जब ये सारी चीज़ें देखने को मिली कि तालुकदार्स के साथ भी ऐसा किया जा रहा है, तो अवध में रिजेंटमेंट काफ़ी हद तक बढ़ गया था। उसके बाद ब्रिटिशर्स ने बहुत सारे लैंड रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस किए थे, जैसे कि परमानेंट सेटलमेंट, रैयतवाड़ी सेटलमेंट और महलवारी सेटलमेंट। तो इन सेटलमेंट्स के बारे में हम किसी और वीडियो में बात करेंगे, वरना ये बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो इनको मैं अलग से किसी एक वीडियो में समझा दूँगी। इसमें भी यही था कि बेसिकली जो पीजेंट्स थे उन पे बहुत ज़्यादा भार आ रहा था, उनकी ज़मीनें छीनी जा रही थी, लैंडलेस हो गए थे फार्मर्स जितने भी थे, और उन पे कर्ज भी चढ़ता जा रहा था, मतलब उनको किसी न किसी से कर्ज लेना पड़ रहा था अपने टैक्सेस देने के लिए। तो तीनों सेटलमेंट्स में ऐसा कुछ अरेंजमेंट किया गया था कि बहुत ज़्यादा टैक्सेस पे करने पड़ रहे थे पीजेंट्स को। नेक्स्ट आते हैं मिलिट्री कॉजेस। तो मिलिट्री कॉजेज में कुछ कॉजेज देख लेते हैं।
इंडियन सोल्जर्स अगर वो सेम रैंक पे भी हैं, जिस रैंक पे ब्रिटिश सोल्जर्स हैं, फिर भी उनको सैलरीज बहुत कम दी जाती थी। प्रमोशन के चांसेस बहुत कम थे, उनको केवल सूबेदार रैंक तक ही प्रमोट किया जाता था। बाकी उनके साथ में ही किसी ब्रिटिश सोल्जर ने अगर ज्वाइन किया होता था तो वो बहुत ही ऊपर के पोस्ट तक पहुँच जाता था। ओवरसीज डिप्लॉयमेंट, ये एक एक्ट निकाला था जनरल एनलिस्टमेंट एक्ट, और इसको निकाला था लॉर्ड कैनिंग ने। इस एक्ट में ये कहा गया था कि अब से जो भी सोल्जर्स इंडियन आर्मी में रिक्रूट होंगे उनको हम कहीं भी भेज सकते हैं, मतलब उनकी पोस्टिंग हम कहीं भी कर सकते हैं। कहीं भी का मतलब है कि हम किसी दूसरी कंट्री में, मतलब ओशन पार करके भी उन्हें जाना पड़ सकता है। तो इंडिया हिंदूज ऐसा मानते थे कि अगर हमने ओशन क्रॉस करके हम एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं तो हमारा धर्म भ्रष्ट होगा। तो ये सारे जो लॉज थे इनसे भी बहुत ज़्यादा रिजेंटमेंट लोगों में पैदा होने लगी। उसके बाद जो कास्ट और सेक्टेरियन मार्क्स थे उनको पहनने की मनाही होने लगी। जैसे कि आपने सिख लोगों को देखा होगा, वो पगड़ी पहनते हैं तो उसके लिए भी मना कर दिया गया। मराठा लोग भी पगड़ी पहनते थे तो ये सारी चीज़ों पे भी मनाही होने लगी। उसके बाद Indian soldiers will not be given the foreign service allowance bhatta when serving in Hind और सिंध और पंजाब। तो सिंध और पंजाब में आ, कोई भी सोल्जर अगर डिप्लॉय किया जाता था तो उसे भट भट्ठा दिया जाता था। ओके, तो वो भी इंडियन सोल्जर्स को मना कर दिया गया कि भत्ता भी आप लोगों को नहीं मिलेगा अगर आप सिंध और पंजाब में भी पोस्टेड हो तब भी। तो ये साफ-साफ डिस्क्रिमिनेशन दिखाई दे रहा है और आर्मी में रेशियल डिस्क्रिमिनेशन भी बहुत ज़्यादा होता था। और उसके बाद जब अवध का एनेक्सेशन किया गया तो बहुत सारे सोल्जर्स का वो घर था, इसलिए उनको बहुत ज़्यादा दुख हुआ इस बात से भी। उसके बाद आते हैं हम इमीडिएट कॉज। इमीडिएट कॉज का मतलब हुआ कि आग लगने के लिए जो चिंगारी की ज़रूरत होती है वो प्रोवाइड किया इस इमीडिएट कॉज ने। इमीडिएट कॉज ऐसा था कि एनफील्ड राइफल इंट्रोड्यूस की गई थी आर्मी में, और ऐसा बोला जाता है कि जो कार्ट्रिज था उसको खोलने के लिए उस पे एक ग्रीस लगाई जाती थी और उसको खोलने के लिए आपको मुंह में डाल करके उसको खोलना होता था। और उस ग्रीस कार्ट्रिज में फैट जो है वो काउ और पिग का है। तो काउ हिंदुओं के लिए बहुत सेक्रेड होती है और पिग्स जो हैं वो हराम माने जाते हैं इस्लाम धर्म में। तो इसलिए दोनों ही कम्युनिटी इस चीज़ से बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ गई कि आप हमारा धर्म बिल्कुल ही बर्बाद कर रहे हो। तो आप जैसे यहाँ देख सकते सॉरी आप जैसे यहाँ देख सकते हो कि एक सोल्जर है, वो कार्ट्रिज के एंड को अपने तीत से खोल रहा है, उसके बाद वो लोड कर रहा है उसको गन में और उसके बाद वो गन चलाते हैं। तो मुँह में डालना, किसी भी मतलब कितना भी आप हिंदू होकर के नॉन वेज खा लो, बट गाय का मांस आपके मुँह में डालना ये बहुत बड़ी बात होती थी हिंदुओं के लिए और अभी भी है। तो इससे रिलीजियस सेंटिमेंट्स जो हैं वो इंडियन सोल्जर्स के बहुत ज़्यादा हर्ट हुए, चाहे वो हिंदू हों चाहे वो मुस्लिम हों। तो ये था एक इमीडिएट कॉज। तो सारी जो आपने कैवलरीज देखी, नेटिव कैवलरीज देखी, चाहे वो मेरठ में हो या बैरकपुर में हो, उन सबने ये ग्रीस्ड कार्ट्रिज यूज़ करने से बिल्कुल मना कर दिया था कि हम इसको नहीं यूज़ करेंगे। और इसको हटाया इसलिए भी नहीं गया, मतलब ब्रिटिशर्स ने इसको इसलिए नहीं हटाया क्योंकि ऑलरेडी इसका प्रोडक्शन भी हो चुका था और अगर इसका प्रोडक्शन रोकते तब भी जो प्रोड्यूस हो चुकी थी उनको यूज़ करना ज़रूरी था और अगर वो कोई और मटेरियल यूज़ करते तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी पड़ता। तो ये ब्रिटिशर्स इसलिए ऐसा करा रहे थे इंडियंस से। नेक्स्ट आते हैं हम इन्फ्लुएंस ऑफ आउटसाइड इवेंट्स। तो देश के बाहर भी कई सारे ऐसे इवेंट्स हो रहे थे जहाँ पे ब्रिटिश जो है वो बहुत ही कमज़ोर साबित हो रही थी। इसलिए इंडियंस को ऐसा लगा कि भले ही ये लोग बोलते हैं कि हम सुप्रीम हैं, हम सुप्रीम हैं, लेकिन छोटे-छोटे देशों से या छोटे-छोटे ग्रुप से ये हार रहे हैं, तो हम भी इन्हें हरा सकते हैं। तो जैसे कि फर्स्ट अफगान वॉर हुई थी 1838 से 42 में, तो इसमें भी ब्रिटिशर्स हार गए थे। उसके बाद पंजाब वॉर में उनको हार झेलनी पड़ी थी और ऐसे ही क्रिमियन वॉर में भी जो कि 1854 से 56 तक चली थी, उसमें भी ब्रिटिशर्स हार गए थे। तो इंडियंस को लगने लगा कि हम भी इनके खिलाफ लड़ सकते हैं और जीत भी सकते हैं। ओके, तो ये थे आउटसाइड इवेंट्स जिसका कि इन्फ्लुएंस होने लगा इंडियंस की थिंकिंग पे कि ब्रिटिशर्स सुप्रीम नहीं है और इनको हराया जा सकता है। नेक्स्ट आते हैं हम व्यूज़ पे। इंडियन हिस्टोरियंस रिवोल्ट ऑफ 1857 को कैसे देखते हैं? तो आर सी मजुमदार जी ने कहा कि रिवोल्ट जो है वो ना ही पहला है, क्योंकि मैं जैसा कि मैंने आपको बताया कि इससे पहले भी कुछ ट्राइबल अपराइजिंग्स या फिर पीजेंट्स मूवमेंट हो चुके थे, तो इसलिए इन्होंने बोला कि रिवोल्ट ना ही पहला है, ना ही ये नेशनल है और ना ही इसे वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कह सकते हैं। नेशनल इसलिए नहीं कहा इन्होंने क्योंकि साउथ में ये मूवमेंट उतना ज़्यादा लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट नहीं किया था, जितना कि नॉर्दर्न एरिया में लोगों ने पार्टिसिपेट किया था और हर ग्रुप ने पार्टिसिपेट किया था। तो इसलिए आरसी मजुमदार के हिसाब से ये रिवोल्ट ना ही पहला है, ना ही ये नेशनल है और ना ही इसे हम वॉर ऑफ़ इंडिपेंडेंस कह सकते हैं। एस एन सेन जी ने इसे केवल एक सिपोय म्यूटिनी माना है, बल्कि वी डी सावरकर ने इसे वॉर ऑफ़ इंडिपेंडेंस कहा है। ठीक है, फिर आते हैं हम ब्रिटिश हिस्टोरियंस व्यू पे। आउटराम नाम के एक ब्रिटिश हिस्टोरियंस थे, उन्होंने इसको मुस्लिम कॉन्स्पिरेसी कहा है। तो मुस्लिम कॉन्स्पिरेसी कहने का एक और तर्क ये भी हो सकता है कि डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी इन लोगों ने हमेशा से अपनाई है। तो इसलिए ये मुस्लिम कॉन्स्पिरेसी इसे इसलिए कह रहे हैं ताकि वो फूट डाल सकें हिंदू और मुस्लिम में। उसके बाद रीस ने कहा इसे वॉर अगेंस्ट क्रिश्चियनिटी। जैसा कि आपने देखा कि क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट होने के लिए बहुत सारे मेजर्स ब्रिटिशर्स ले रहे थे, इसलिए इसे वॉर अगेंस्ट क्रिश्चियनिटी कहा है। टी आर होम्स ने इसे कहा है clash of civilization and barbarian. तो ब्रिटिशर्स को इन्होंने एज अ सिविलाइजेशन सिविलाइज्ड लोग माना है और इंडियंस को इन्होंने बारबेरियन कहा है। मतलब सभ्यता और बारबेरियनिज्म आप कह सकते हो कि जिन्हें कुछ भी नहीं आता, जो एकदम जंगलियों की तरह रहते हैं, तो उनके बीच में एक लैश था ये, टी आर होम्स ऐसा कहते हैं। बेंजमिन डिजराइल ने इसे नेशनल रिवोल्ट माना है और लॉरेंस और सीले ने इसे एक मिलिट्री रिवोल्ट कहा है रियल सेंस में, मतलब केवल ये एक मिलिट्री रिवोल्ट था अपने रियल सेंस में। तो आज के लिए बस इतना ही। आप मुझे कमेंट सेक्शन में प्लीज़ बताइएगा कि आपको ये सीरीज़ कैसी लगी। अगर आप मुझे अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं तो हम और भी कई सारे टॉपिक्स लेकर के आएँगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, मास्क ज़रूर पहनिए, कहीं बाहर से आइए तो हाथ ज़रूर धोइए और अपनी फैमिली का भी ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। Thank you so much.